झारखंड विधानसभा सत्र का आरंभ हो गया है, लेकिन लगातार सदन में हंगामा होता है। हमारे साथ इस वक्त रांची के बीजेपी के सांसद हैं सेठ जी, कैसे देख रहे हैं आप लोग जेपीएससी के मुद्दा या फिर कह लें बिजली संकट के मुद्दा को लेकर सरकार को घेर रहे हैं, लेकिन सरकार वहीं पर कह रही है कि जनहित की विकास नहीं होने दे रही है विपक्ष।
अब देखो वहाँ पर दो साल हो गए और मुख्यमंत्री जी संजीदा नहीं है विकास को लेकर। उन्होंने दो साल पहले क्या कहा था कि साल में पाँच लाख नौकरी देंगे, नहीं तो कुर्सी छोड़ देंगे। तो अब दो साल हो गए, दो साल में दस लाख को नौकरी, दस नौकरी भी नहीं। कब तक जनता इंतजार करेगी? बेरोजगारी भत्ता वो भी टाइट टाइम फिक्स हो गया। लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स है। हमने वो भी समय देखा था रघुवर दास के शासन में कि रात में बारह बजे एक बजे आप गढ़वा, लिट्टीपाड़ा, साहेबगंज कहीं जाओ, सिमडेगा, खूंटी, कोई डर भय नहीं था। आज आलम है कि अब आठ बजे के बाद एक जिले से दूसरे जिले लोग नहीं जा सकते। लॉ एंड ऑर्डर बुरी तरह बर्बाद हो गया। अभी कल ही खिलारी में हमारे एक विश्व हिंदू परिषद के अध्यक्ष की हत्या हुई, निर्मम हत्या हुई, और हत्याओं का दौर जारी है लगातार। संघ के स्वयंसेवक, भाजपा के कार्यकर्ता, आम लोग, सरकार मौन है। और हम ये कह सकते हैं बिजली की व्यवस्था देख लो, बिजली भी टाइट टाइट फिक्स है। बिजली राजधानी के अंदर बिजली का यह आलम है, ट्रांसफार्मर और बिजली के पोल जो बहुतायत में थे हमारे शासनकाल में, सुबह बोलिए और शाम तक ट्रांसफार्मर पहुंच जाता था। आज ग्रामीण इलाकों में एक एक महीने तक ट्रांसफार्मर नहीं है। क्यों? टेंडर नहीं हुआ। दो साल में सरकार ने ट्रांसफार्मर और बिजली पोल का टेंडर नहीं किया। जो ग्रिड और सब स्टेशन बने थे रघुवर जी के शासन में, दो साल हो गए बने हुए पड़े हुए, उसका उद्घाटन तक नहीं हुआ। सड़क की व्यवस्था वैसे देख लो, सड़क पूरी बर्बाद हो पड़ी है। कुल मिलाकर कह सकते हैं कि यह सरकार एंजॉय कर रही है और जनता परेशान है। जनता त्राहिमाम कर रही है हर स्टेज। जेपीएससी में कैसे बच्चों को पहले पास किया गया एक ही नंबर से, और फिर बाद में कहा जब आंदोलन हुआ तो नहीं तो फेल है, तो मजाक है ना। और अब जो बच्चे वहां आंदोलन कर रहे हैं उसमें लाठियां चल रही हैं।
और वहां उनके जो अध्यक्ष हैं, जब उनको राजभवन तलब किया गया, राजभवन के बाहर जब मीडिया ने पूछा भाई क्या, बोला मेरा चेहरा देख लो कितना सुंदर चेहरा है। तो ये सब तो एक मजाक है। और अभी मैं देख रहा था एक, एक सब्जी वाली क्या बेटा, उसने कहा हमने बहुत मेहनत की, सब्जी बेच बेच के अपने बच्चों को पढ़ाया और ह, ह, हमारे बच्चा का ज़्यादा मार्क्स और उससे कम वाले वाले पास हो गए। तो जेपीएससी का कारनामा है। तो सरकार को सुनना चाहिए। राजभवन को भी अंधेरे में रखा गया, राजभवन ने तलब किया तो वहां तो सच्चाई बताओ, वहां भी तलब, वहां भी गफलत में रखा गया राजभवन को भी। अब जब एक्सपोज हुए तब बहानेबाजी चल रही है। देखो, हम ये कह सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी जहां जहां शासन करती है, जहां आप देख लो, एक तो पूरे देश से समाप्त हो गई, अब पिछुलगू होता ना, पूंछ पकड़ने वाला, वो रह गई है। तो उसको लगता है कि साहब देखो तो हम तो इतनी बड़ी पार्टी थे, हम तो पूंछ पकड़ के जा रहे हैं। जो उसका साथी होता है उसको वो बर्बाद करने में तुल गए। और आप देखो पूरी हिस्ट्री देख लो उनकी, महाराष्ट्र में आप देखो शिवसेना एनसीपी परेशान है, झारखंड में देखो जेएमएम परेशान है, कि कांग्रेस पार्टी का चरित्र ही ऐसा रहा है। और इसीलिए देश की जनता ने उसको किनारे ठिका दिया, लगा दिया किनारे के भाई वहीं रहो। सने सने कांग्रेस पार्टी गर्त में जा रही है।
झारखंड विधानसभा में शीतकालीन सत्र का शुरुआत हो गया है, लेकिन लगातार हंगामेदार हो रहा है। सरकार कह रही है कि विपक्ष की मंशा सदन को चलने देने की नहीं है। वहीं विपक्ष सरकार को जेपीएससी और बिजली संकट को लेकर सीधे तौर पर घेर रही है।
Uh, Giridih is a small place, and uh, we have like very less facilities in terms of you know education and this kind of infrastructure. It came to our mind that basically uh, there should be good opportunities for the students of Giridih, those who are leaving the town and going outside for you know studies, their higher studies and their education. I wanted my son to start with the coding classes. So I researched it online, I got through all the reviews and everything. Then I got in touch with the White Hat representatives and I was very happy with the progress and all how he was doing. So then I thought that why not to implement it in our school so that all the students are able to learn, you know, this thing.
I started coding because we can make our uh, thoughts real. We can interact with the computer. White Hat Junior is helping me to create a web browser.
And I think uh, on this part, White Hat is actually leading, uh, you know, on this, this coding platform. It is definitely a very good platform and one should implement in every school.